सभी का स्वागत है आज के इस सायंकालीन संस्करण में। आज हम बात फिर से करने जा रहे हैं पसमांदा मुसलमानों की, लेकिन संदर्भ कुछ अलग सा हो गया है, क्योंकि अभी प्रधानमंत्री जी ने अल्पसंख्यकों में पिछड़े वर्गों के कल्याण के लिए कुछ बात कही, तो उसको लेकर ऐसा लगता है कि पसमांदा वर्ग ही दो फाड़ हो गया है और यहाँ पसमांदा वर्सेस पसमांदा की एक नई जंग शुरू हो गई है। आइए हम बात करते हैं faiyaz ahmad fyzie साहब से। कैसे हैं फैज़ी साहब?
बढ़िया हूँ, आपका आशीर्वाद है। आप कैसे हैं?
तो ये आपके जो प्रधानमंत्री जी ने स्टेटमेंट दिया, उसके बाद ये जो मसावत की जंग थी वो आपस की जंग में क्यों तब्दील हो गई?
आपने तो पहले ही ऐसा जो है पहले ही यार कर फेंक दिया <laughs> जो है। नहीं देखें, ये बात जो है, <clears throat> मेरी आवाज ठीक आ रही है ना?
जी हाँ जी।
हाँ, ये आपस में एक जो पुराने लोग हैं जिनको आज भी भाजपा 30 साल पहले वाली भारतीय जनता पार्टी दिखाई देती है, उनका एक पहले से जो सेटअप है कि नहीं जो है यही हमारे खिलाफ हैं, ये कभी हमारे दोस्त नहीं हो सकते हैं, वो उसी लाइन पे बात कर रहे हैं। लेकिन अब चूंकि परिस्थिति बदल गई है, स्थितियां बदल गई हैं, भारतीय जनता पार्टी एक लंबे समय से रूलिंग पार्टी है, अगर वो कोई इनिशिएटिव लेती है, कोई बात करती है राष्ट्र को ध्यान में रख के, राष्ट्र हित को ध्यान में रख के, तो एक वो होता है ना, विरोध के लिए विरोध करना है। तो कुछ इस तरह के लोग हैं जो पॉलिटिकल लोग हैं, जो सामाजिक कार्यकर्ता से ज्यादा पॉलिटिशियन है, तो वो अपना पक्ष विपक्ष देख के इस तरह की बात रख रहे हैं। पहली चीज। दूसरी चीज उसमें देखिए, माननीय प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जी का जो ये इनिशिएटिव है वो सीधा सीधा मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय को स्थापित करने की बात है कि जो मुस्लिम समाज में वंचित है उन्हें मुख्य धारा में जोड़ा जाए। देखिए, मैं पहले भी कहा कहा है मैंने, इसको मैंने ट्वीट भी किया है और इंडिया टुडे का जो वेब पोर्टल है आई चौक, उसमें भी मैंने ये पसमांदा नीति पे बहस किया है। देखिए, प्रधानमंत्री को या भारतीय जनता पार्टी को मुसलमान वोटों की, और मैं मुसलमान नहीं कहूँगा, मैं पसमांदा वोटों की बात करूंगा, उन्हें बहुत कोई आवश्यकता नहीं है। लोग ये कह रहे हैं कि नहीं वो वोट पॉलिटिक्स कर रहे हैं, उनको वोट चाहिए, मेरा ये मानना नहीं है।
वो दो बार ऐसे भी बिना पसमानदा के वोट के वो प्रधानमंत्री हैं, और मैं समझता हूं कि आगे भी वो तीसरी बार भी अगर वो चुने जाएंगे तो उन्हें पसमानदा वोटरों की बहुत आवश्यकता नहीं है। लेकिन वो इस देश के प्रधानमंत्री हैं, एक प्रधानमंत्री के रूप में उनको लगता है कि जो भी आ, हमारे समाज का जो भी जो पीछे रह गया है, जो अंत में खड़ा है, पंडित दीनदयाल की भी ये सोच थी, थिंकिंग थी कि जो अंत में है उसका उदय होना चाहिए। तो वो उस कार्यक्रम के तहत और उनका जो अपनी नीति है सबको मुख्य धारा में जोड़ने के लिए, उसके तहत वो कदम बढ़ा रहे हैं, और ये बहुत अच्छी बात है, इसको बहुत पॉजिटिव लेना चाहिए। लेकिन सिर्फ विरोध के लिए विरोध करना ये ठीक बात नहीं। अब इससे हो क्या रहा है, जैसे ही उन्होंने छेड़ा इस बात को, मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय को, एक नब्बे प्रतिशत भारतीय मूल के मुसलमान हैं, वो कहीं नहीं है मुख्य धारा में, न पॉलिटिकल पार्टीज में, न जो मुसलमानों के नाम पे जो संगठन चल रहे हैं या अल्पसंख्यक के नाम पे जो संगठन चल रहे हैं। इवन हम लोगों ने मुस्लिम राष्ट्रीय मंच पे बात किया था, वहां भी देशज मुसलमान नहीं है जिनको हम पसमानदा कहते हैं, देशज पसमानदा कहते हैं। तो अब ये वो लोग जो हर जगह कब्जा करके बैठे हैं इस्लाम और मुसलमानों के नाम पे, उनको खतरा महसूस हो रहा है कि अब तो यार सोशल जस्टिस की बात होगी, ये जो हमने हंड्रेड परसेंट कब्जा करके बैठा हुआ ये छोड़ना पड़ेगा। ये वो लोग जो इस तरह की नैरेटिव लेके आ रहे हैं, और कुछ हमारे पसमानदा कार्यकर्ता भी इसमें दिग्भ्रमित हो रही है कि BJP मुसलमानों की दुश्मन है, ये है वो है, वो पुराना सड़ा हुआ आज के तीस साल पह, तीस साल पहले का, पच्चीस तीस साल पहले का नैरेटिव ही चला रहे हैं। लेकिन पसमानदा कार्यकर्ता है और समाज के अंदर भी इस चीज को लेकर बहुत उत्साह है। देखिए, कोई भी वंचित पार्टी, एक वंचित समाज जब है, उसकी अगर कोई बात करता है और कोई नहीं, यहाँ प्रधानमंत्री, देश का प्रधानमंत्री बात कर रहा है, पहली बार भारत के प्रधानमंत्री ने मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय वंचितों की बात की है, इससे पहले किसी ने नहीं किया था, सरदार पटेल ने किया था, तो वो वो प्रधानमंत्री के पद था, वो गृह मंत्री थे, उनके बाद ये पहला काम जो है प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं। इससे अशराफ वर्ग में बहुत बेचैनी है कि उनकी सदी, ये सदियों की जो सत्ता वर्चस्व है वो डगमगाता दिख रहा है। वो अंग्रेजों के आने के बाद भी उस पर कोई फर्क नहीं पड़ा, और उनको जब लगा कि इस देश में डेमोक्रेसी सेकुलरिज्म हो जाएगा तो हमें दिक्कत होगी, तो उन्होंने देश को ही बांट लिया, पाकिस्तान चले गए। यहाँ भी वो मुस्लिम विमर्श के नाम पे ट्यू नेशन थ्योरी ही चला रहे हैं, मुसलमान को ये चाहिए, मुसलमान को वो चाहिए, मुसलमान है, ये मुसलमान मुसलमान के नाम पे मांगना ही, तो मुस्लिम लीग भी यही काम करती थी। वो हम लोग शुरू से पसमानदा आंदोलन इसका विरोधी रहा है, मुस्लिम विमर्श का। तो उस उनको लग रहा है इतिहास में ये पहली बार अशराफ जब से भारत भूमि पे आया है शासक बन के, आक्रांता बन के, पहली बार उसको ऐसा लग रहा है कि अगर मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय होगी तो हमें जगह देनी पड़ेगी। उसके अंदर बहुत बेचैनी है, और वह उस बेचैनी में अशराफ चूंकि बहुत ही चतुर जंतु होता है और वो जानता है, तो वो दूसरे को आगे कर रहा है, पसमानदा को आगे कर रहा है। उसमें बहुत समय पसमानदा कार्यकर्ता भी दिग्भ्रमित हो रहे हैं और वही पुराना घिसा पिटा।
एक बात मैं और कह दूं, वो विशेष रूप से आप देख रहे हैं आजकल आरक्षण की बहुत बात हो रही है कि दलित मुसलमानों को आरक्षण दिया जाए, ये अशराफ अंदर से चला रहा है और जो पसमांदा कार्यकर्ता उनको भी समझ में आ रहा भाई शेड्यूल कास्ट का तो आरक्षण है नहीं। तो मुझे मजबूरी में मुझे लिखना भी पड़ा, मैंने इस पे लेख भी लिखा, ट्वीट भी किया कि पसमांदा आंदोलन मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय के लिए संघर्षरत है। दो चीजों के लिए हमारी लड़ाई ज्यादा है। एक तो जो बाहर से आया हुआ जो मुसलमान है, जो स्वयं को विदेशी भी कहता है, स्वयं को अशराफ भी कहता है, उसने जो हमारा नस्ली और जातीय उत्पीड़न है उसके अगेंस्ट, दूसरा जो हमारा सांस्कृतिक उत्पीड़न है, जो हम अपने देश जो सभ्यता संस्कृति है उसको हिंदू धर्म से जोड़ के या उसको गैर इस्लामिक कह के तबलीगी जमात, जमात इस्लामी, दावत इस्लामी, जो इस्लाम के नाम पे सब तहरीकें चला के हमको हमारी जड़ों से काटने का प्रयास है, या या जो हमारा सांस्कृतिक उत्पीड़न है, दोहन या शोषण है, उसके अगेंस्ट हम काम कर रहे हैं। लेकिन उस सारे चीज को अशराफ वर्ग क्या कर रहा है, एक आरक्षण की लड़ाई बना के पेश कर रहा है। और वो उसको लगता है कि जब आरक्षण की बात होगी, सरकार पे बहुत दबाव होगा, तो मोदी जी ऐसे ही हाथ पीछे खींच लेंगे, फिर बात जहां के जहां रह जाएगी और हमारा जो सुप्रीम, हमारी जो डोमिनेंसी चल रही है, सुप्रीमेसी से ज्यादा इनकी डोमिनेंसी चल रही है, उस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इसी धोखे में आ गए। देखिए, खूब अच्छी तरह से आरक्षण की बात को समझ लेनी चाहिए। नब्बे प्रतिशत जो भारतीय मूल का मुसलमान है, जो पूरे मुसलमान का नब्बे प्रतिशत, उसको पहले से आरक्षण मिल रहा है ओबीसी में और शेड्यूल ट्राइब, यानी अदर बैकवर्ड क्लास और शेड्यूल ट्राइब में उसको पहले से आरक्षण मिल रहा है। यानी जो मुस्लिम समाज का जो नट है, धोबी है, जो हिंदू समाज के दलित वर्ग के बराबर है, उस उस तरह से है, जैसे उधर धोबी है इधर भी धोबी है, उसको शेड्यूल कास्ट का जो आरक्षण है उसमें वो नहीं है। लेकिन वो ऐसा नहीं कि वो आरक्षण की परिधि से, वो ओबीसी के आरक्षण में है। तो पसमांदा आंदोलन की ये पुरानी मांग रही है कि उनका जो है उनको सही कैटेगरी में रखा जाए बिना किसी धार्मिक भेदभाव के। जो आर्टिकल 341 का पैरा थ्री है, जिसपे प्रेसिडेंशियल ऑर्डर लगा था कि उसमें सिर्फ हिंदू दलित ही रहेंगे, बाद में उसमें सिख भी आ गए, बौद्ध भी आ गए, अब ईसाई या मुसलमान बाहर है, वो एक अलग बात है। लेकिन सारी चीज को उसी को लेके करना कि, और ये एक नैरेटिव सेट की जा रही है कि दलित मुसलमानों को, जो मुस्लिम धर्मावलंबी दलित है, उनको रिजर्वेशन नहीं मिला। रिजर्वेशन मिल रहा है, ओबीसी में मिल रहा है, उसको जो है अपडेट करने की बात है, वो एक पुरानी बात है। लेकिन सारी मांग को वहीं पे करके आरक्षण की लड़ाई बना के ये अशराफ क्या कर रहा है, दो काम कर रहा है। एक तो उसमें हिंदू मुस्लिम का मुद्दा वो गर्म कर रहा है कि देखो हिंदू दलितों को आरक्षण है, मुस्लिम दलितों को नहीं है, ये पसमांदा समाज को कंफ्यूज कर रहे हैं। और जब उसमें हिंदू मुस्लिम निकल के आ रहा है तो मुस्लिम सांप्रदायिकता, जब मुस्लिम सांप्रदायिकता की बात होगी तो ध्रुवीकरण होगा, मजहबी ध्रुवीकरण होगा, और फिर अशराफ उसका फायदा उठाएगा, पसमांदा पीटा जाएगा। ये उनकी पूरी चाल है। हम इस चाल को ना काम, कामयाब नहीं होने देंगे, क्योंकि हमारी लड़ाई सामाजिक न्याय की है, नस्लीय जाति उत्पीड़न के अगेंस्ट है, हमारा सांस्कृतिक सभ्यता का जो उत्पीड़न है, जो शोषण है, उसके अगेंस्ट है। हम समाज में इस बात को कह भी रहे हैं। देखें अब इसमें हो क्या रहा है, कुछ पसमांदा भी दिग्भ्रमित है, वो भी जैसे ओबीसी आरक्षण जी जी
मैं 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 आपसे पूछूं, बहुत इसका तो बहुत सिंपल सा एक सवाल बनता है कि आपका जो pasmanda movement है उसकी लड़ाई अशराफ से है या उसकी लड़ाई हिंदुओं से है?
जी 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 हम्म, हम्म। नहीं देखिए, हमारी लड़ाई जो है सोशल जस्टिस की है, हिंदुओं से बिल्कुल नहीं। पहले एकदम क्लियर है, हिंदुओं से इसलिए हमारी लड़ाई नहीं है कि जो कुछ भी स्थिति हमारी इस देश में मुसलमान होने के बाद से हमारी जो भी कुछ स्थिति अच्छी हुई है, वो अशराफ की भाषा में ही हम बात कर लें, वो हिंदू हिंदू सरकार की वजह से हुई है। संविधान लगने के बाद देश आजाद हुआ है, वो पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेके प्रधानमंत्री मोदी तक को सबको हिंदू ही कहते हैं, हिंदुओं की सरकार है, ये हिंदू हिंदू कह के हम लोगों के दिमाग में भरा जाता है कि हिंदू खराब होते हैं। उन्हीं हिंदुओं की वजह से अच्छी है। मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि हिंदुओं के इलाके में रहने वाला पसमांदा की स्थिति अशराफ के इलाके में, अशराफ के प्रभाव वाले इलाके में रहने वाली स्थिति से अच्छी है। समाज भी इस बात को समझता है। तो हिंदुओं से कोई ये अशराफ चाह रहा है कि इसी आरक्षण की बात करके हिंदू मुसलमान को लड़ा दे, भाजपा पसमांदा को लड़ा दे और फिर बात खत्म हो जाए। लड़ाने में वो माहिर रहा है, वो जात के आधार पर लड़ाता है, वो धर्म के आधार पर लड़ाता है और शासक वर्ग बना रहता है। अभी पसमांदा आंदोलन की वजह से सैयद लोग बाहर हो गए हैं, तो अब ये रोना शुरू हो गया है कि साहब कोई मुसलमान नहीं है केंद्र सरकार में। हमने कहा कि मुसलमान मुक्त नहीं है, अशराफ मुक्त सरकार है, और अशराफ मुक्त सर, सरकार होना प्रथम दृष्टिया ये इस देश में बसने वाले नब्बे प्रतिशत मुसलमानों के फेवर में है। जो चीज नब्बे प्रतिशत मुसलमानों के फेवर में है वो मुस्लिम विरोधी सरकार कैसे हो सकती है? इस बात को समझना है। तो कोई हमारी लड़ाई नहीं। अब जो अशराफ चूंकि हमारा उत्पीड़क है, हमारा जो है शोषक है, तो वो अगर डिपावर होता है तो ये हमारे लिए अच्छी बात है। तो ये जो आप कह रहे हैं उन्होंने हमारा सदियों से उत्पीड़न किया है, तो हमारा जो कंटेस्टेंट है उन्हीं के साथ है। और एक बात, आखिरी बात कह दूं फिर आप सवाल लेंगे। अगर अशराफ वर्ग इतने ही ज्यादा चिंतित है अपने सहधर्मी दलितों के लिए, चलो आपकी चिंता दिखाई दे रही कि भारत सरकार आरक्षण नहीं दे रही, आपको शेड्यूल कास्ट का आरक्षण चाहिए, चलिए ठीक है, तो आप जब इतने चिंतित हैं तो आपके जो संगठन हैं, आप जहां प्रभुत्व रखते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कोर्ट में, जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को मैनेज करता है, साढ़े तीन सौ मेंबर है, आप उसमें मुस्लिम पर्सनल बोर्ड में, जामिया मिलिया इस्लामिया में, जो भी आप लोगों ने संस्थाएं बना रखी हैं जहां आप डोमिनेंट हैं, वहां के उन्हें नट, धोबी, हलालखोर, मेहतर, भंगी, गोरकन को जगह देके अपने न्यायिक चरित्र को प्रस्तुत करते हैं कि भाई देखिए हमने दे दिया, अब हम सरकार से मांग रहे हैं। ये पूरा खेल पसमांदा को सरकार से लड़ाने का ये शुरू से खेल है। देखिए ये पहले मानते ही नहीं कि हमारे पास जात पात है, छुआछूत है, भेदभाव है, मानते ही नहीं है। अब जब मान भी रहे हैं तो देखिए जो शेड्यूल कास्ट का आरक्षण है वो छुआछूत के आधार पर, जो वो जातियां जो अछूत जातियां हैं, तो ये अशराफ कहता है कि नहीं, हमारे यहाँ कोई अछूत नहीं। मौलाना आज़ाद ने और मौलाना हिफ्जुर रहमान ने इसी बेस पे जो सरदार पटेल ने जो समिति बनाई थी, आपको बहुत हैरत होगी, जिस वजह से शेड्यूल कास्ट जो मुस्लिम धर्मावलंबी है, शेड्यूल कास्ट के आरक्षण से बाहर हो गए। जो अल्प संविधान सभा के बहस में अल्पसंख्यक, आप जानते हैं सरदार पटेल उसके जो है वो थे, छह लोगों की समिति बनाई थी। और ये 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 जो लेख में उन्होंने लिखा तब जफर, वो क्या नाम है, फिरोज बख्त जो मौलाना आजाद के पोते रिश्ते में लगेंगे, उन्होंने लिखा था। मौलाना हिफ्जुर रहमान, मौलाना आजाद, बेगम एजाज रसूल, लालजी भाई, चार मुसलमान थे अशराफ, दो सी राजगोपालाचारी और सरदार पटेल। दो लोगों ने, सरदार पटेल ने, जिनको इतना बदनाम किया जाता है अशराफ द्वारा कि संघी थे तो ये थे तो वो थे, उन्होंने सी राजगोपालाचार्य ने फेवर में वोट दिया कि 1936 की जो लिस्ट है, 1935 का जो इंडियन एक्ट के अकॉर्डिंग जो 1936 की लिस्ट में जो शेड्यूल कास्ट है जिसमें मुसलमान भी आ रहे हैं, उसको एज it is चलने दिया जाए। लेकिन आपको हैरत होगी कि चार अशराफ मुसलमानों ने विरोध में वोट दिया कि नहीं, हमारे यहाँ कोई छूत छात नहीं है, हमारे यहाँ कोई अछूत नहीं है। वहां ये चल रहा था। अब जब आप कहते हो कि आपके यहाँ कोई अछूत नहीं है, तो फिर सरकार से अछूतों वाला आरक्षण क्यों मांग रहे हैं? ये पूरा उनका मकसद अशराफ का लड़ाना भिड़ाना है। हम इस बार बहुत सचेत हैं। इस बार अभिमन्यु को पता है कि सातवां दरवाजा चक्रव्यूह को कैसे तोड़ना है, तो इस बार अब अशराफ की चलने वाली नहीं, हम एकदम श्योर हैं। समाज में हम जागरूकता भी ला रहे हैं। और और प्रधानमंत्री ने जो पहल पहल की है, चूंकि देश के संवैधानिक का सबसे बड़ा संवैधानिक पोस्ट है, वहां से जो भी बात निकलती है असर रखती है, दूर तक जाती है, पूरी मीडिया में बहस हो रही है। पहले तो Jaipur Dialogue अकेले ऐसा चैनल था जो पसमांदा की बात करता था, इसमें आपका धन्यवाद दूंगा। मैंने अपने इंटरव्यू में जो न्यू एज इस्लाम का, उसमें भी मैंने धन्यवाद दिया है कि राइट विंग के चैनल्स का बड़ा धन्यवाद है जिनकी वजह से बात ऊपर तक गई और इस बात को जो है नेशनल लेवल पे आज मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय की चर्चा हो रही है। देखिए, मैंने हमेशा कहा है कि जब मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय स्थापित होगा तो मुस्लिम सांप्रदायिकता खत्म होगी। जैसे ही मुस्लिम सांप्रदायिकता खत्म होगी, हिंदू सांप्रदायिकता ऐसे ही खत्म हो जाए, क्योंकि वो भी मुस्लिम सांप्रदायिकता के रिएक्शन में है। मुस्लिम लीग पहले बनती, हिंदू महासभा बाद में बनती है। सर सैयद अपना सेपरेट इलेक्टोरेट और ट्यू नेशन थ्योरी पहले ले आते हैं, आनंद मठ बाद में लिखी जाती है, तो वो खत्म हो जाएगा। जब सांप्रदायिकता खत्म होगी तो एक अच्छा देश की जो हमारी परिकल्पना है, जिस रास्ते पे हम चल रहे हैं, वो, वो बन के हम उभरेंगे। लेकिन जो बाहर से आया हुआ शासक वर्ग अशराफ मुसलमान है, वो इसको नहीं चाह रहा है, इसलिए वो हमेशा हर चीज में, वो वंदे मातरम में भी हिंदू मुसलमान निकाल के ले आता है, क्योंकि वो चाहता है कि मुस्लिम सांप्रदायिकता जिंदा रहे, ट्यू नेशन थ्योरी किसी न किसी रूप में जिंदा रहे, ताकि इस देश के अंदर डिफरेंसेस रहे और उस डिफरेंसेस का फायदा उठा के मिनिस्टर मंत्री बनता रहे, दबाव डालता रहे। ना होता है तो ये विदेशों में भी जाके दबाव डालते हैं। इनके बड़े बड़े जो पत्रकार हैं विदेश में जाकर रोना शुरू करते हैं कि बड़ा जुल्म हो रहा है साहब, ये हो रहा है, वो हो रहा है, इस तरह की बात कह के वहां से सरकारों पर दबाव डाल के यहाँ तुष्टिकरण कराते हैं। अब वो सब नहीं होने जा रहा है। ये पहली बार ऐसा हुआ है कि पूरे जब से अशराफ यहाँ आए हैं, मैं दोबारा उसको रिपीट कर रहा हूँ, अपने वो इस वक्त सबसे बुरी पोजीशन में उन्हें लग रहा है कि सत्ता वर्चस्व, एक तो सत्ता वर्चस्व में उनको भागीदारी देनी, दूसरा जो पसमांदा समाज के ऊपर उनकी पकड़ है, यानी उन्होंने जो हमें इंस्लेव बना के रखा है, वो भी ढीली पड़ती उनको दिखाई दे रही है, इसकी चिंता उन्हें बहुत ज्यादा है। कुछ हमारे पसमांदा एक्टिविस्ट इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं, वो उसी लाइन पे चल रहे हैं, अशराफ की भाषा बोल रहे हैं। मुझे बहुत दुख हुआ, मुझे बहुत हैरत हुई कि वो अली अनवर जिसने मसावात की जंग लिखी थी, मैं बहुत सम्मान करता हूँ।
मैं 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 उसी पे आ रहा हूँ, एक मिनट पे उसमें ये मेरा अगला सवाल था, मैं पूछ ही लेता हूँ इसी समय पर कि ये जो अली अनवर अंसारी साहब हैं, जिन्होंने बिहार में पसमांदा आंदोलन को एक प्रकार से पुनर्जीवित किया और मसावत की जंग लिखी उन्होंने, मसावत मतलब बराबरी की जंग, और उस पर उन्होंने एक बार तो एक पसमांदा वर्सेस अशराफ यहाँ पर क्रिएट भी हुआ, वोटिंग भी उस हिसाब से हुई बिहार में, मेरे ख्याल से 2010 के चुनाव में इस प्रकार ही हुआ था, जो असेंबली का चुनाव हुआ था।
जी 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 जी।
तो वो जो है वो तो जो उनका अभी लेख देखा मैंने जिसमें वो कह रहे हैं कि साहब की ये जो sneh yatra ये बेकार है, हमें तो सम्मान यात्रा चाहिए और सबसे पहले जो है हमको आरक्षण दिया जाए। तो जैसे ही आरक्षण की बात आप करोगे तो उसका तो ये निश्चित रूप है कि फिर जो है वो हिंदू दलित के विरोध में खड़ा ही होना है, क्योंकि जय भीम जय मीम वाला जो नारा है वो तो चला नहीं है, तो भीम आर्मी सबको पता है कि वो पीएफआई का इंस्ट्रूमेंट है और बाकी जो और है वो भी इनके अशराफ के इंस्ट्रूमेंट है।
जी जी जी
तो क्या ये अली अनवर साहब, इनको मैंने इनवाइट किया, अली अनवर अंसारी साहब को आज के इस वार्तालाप के लिए मैंने उनको न्योता भेजा था और उन्होंने उसका कोई उत्तर नहीं दिया। तो इसका मतलब ये है कि वे किसी प्रकार की चर्चा में अब रुचि नहीं रखते हैं, वो एक तरफा एक अपनी बात ऐसे कह रहे हैं जो कि इस समझ आपस में विकसित हो उसके पूरे विरोध में है। ऐसा क्यों है?
जी देखें, एक बात मैं पिछली बात करना भूल गया, उसको जोड़ता हूँ। देखिए, जो भारतीय जनता पार्टी एक राजनीतिक पार्टी, उसकी विपक्ष की पार्टियां हैं, और विपक्ष की जो पार्टियां हैं जो तथाकथित सेकुलर लिबरल कहे जाते हैं, जो विपक्ष की राजनीतिक पार्टी है, विपक्ष की तथाकथित सेकुलर लिबरल बुद्धिजीवी है, पूरा जो टीम है जिसके लिए आप पंच कुछ कहते हैं, मैं कहना नहीं चाहता हूँ, वो सारे लोग, हाँ, वो सा, जी, वो सारे लोग जो है लगे हुए हैं और और मुझे लगता है कि आगे करके कुछ जो है सीनियर पसमांदा कर वो बैटिंग करा रहे हैं, भाजपा के खिलाफ बोलो, भाजपा कुछ नहीं करेगी, वो नहीं करेगी।
पंचमक्कार, पंचमक्कार, साफ साफ बोलिए पंचमक्कार।
देखिए, प्रधानमंत्री पे संदेह करना मैं थोड़ा इसको उचित नहीं समझता हूँ, पहली चीज। अब मैं उस पे आता हूँ। देखिए, उन्होंने जो लेटर लिखा था,
नहीं, सं, संदेह ये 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 युक्ति किस प्रकार से इस, इसका लागू हो पाएगी उस पर संदेह तो मुझे भी है, लेकिन मैं वो बाद में बताऊंगा क्यों है। आप
देखिए देखिए संदेह, मैं निगेटिव संदेह की बात कर रहा हूँ कि वो कुछ करेंगे ही नहीं। भाई, वो देश के प्रधानमंत्री, भारतीय जनता पार्टी के वो प्रधानमंत्री नहीं है, ना हिंदुओं के प्रधानमंत्री, वो भारतवर्ष के प्रधानमंत्री हैं, जो पांच हजार साल से एक जीवित जीवित जो है भारतीय सभ्यता संस्कृति के वो प्रधानमंत्री है। वो ऐसे वो उस, उस पद को आप ऐसे हल्के में न लीजिए कि और उनको उनके कद को इतना छोटा ना करके देखा जाए। आप संदेह कर सकते हैं, आप आर्गुमेंट करिए, बहस करिए, लेकिन ये कह देना कि नहीं ये कुछ नहीं, बिल्कुल उसकी निगेटिव आलोचना करना, मैं उसके विरोध में हूँ। वो समाज जो बहुत दबा कुचला है, वंचित है, उसके लिए एक ये उम्मीद की किरण है। और पसमांदा समाज को भी, कार्यकर्ताओं को भी मैंने कहा कि प्रधानमंत्री जब एक कदम बढ़ के आ रहे हैं तो हमें चार कदम बढ़ के उनकी तरफ जाना चाहिए। और देखिए, स्नेह का शाब्दिक अर्थ आप देख लीजिए, माता को अपने पुत्र से स्नेह होता है, उन्होंने स्नेह को जो है गलत माने में लिया है। वो उनको लगता है कि ऑपरेशर और जो ऑपरेस्ड है उसमें स्नेह होना चाहिए, वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे। स्नेह जो है बहुत ही बेहतरीन एक शब्द है, और जब स्नेह आप कहते हैं तो ऐसी एक, एक जो भावना उत्पन्न होती है, उसमें छोटे बड़े की भावना नहीं होती है, उसमें वात्सलता दिखाई, एक माँ को अपने पुत्र से स्नेह होता है। तो अगर sneh yatra को बहुत पॉजिटिव लेने की है, और एक जब देश में सांप्रदायिकता का माहौल है, एक प्रधानमंत्री को ये लगता है कि नहीं हम एक ऐसी यात्रा निकाले जिससे मेल मोहब्बत की बात हो, तो इसमें क्या बुरा है, हमें इसमें क्या बुराई आप दिखाई। अगर एक प्रधानमंत्री ये कोशिश करता है, भारत का प्रधानमंत्री, देश के सांप्रदायिक सौहार्द को मेंटेन किया जाए कि यात्रा निकल, आपके पास कोई दूसरा टूल है, आपके पास कोई दूसरी युक्ति है, कोई दूसरा सुझाव है, तो आप उसे कहिए कि देश के सांप्रदायिक सामाजिक सौहार्द को कैसे बनाया जाए। ये कहते हैं कि नहीं ये सही नहीं है, वो सही नहीं है, वो ठीक बात नहीं है। दूसरा देखिए, जो बहुत हैरत की बात हुई जो है, जिस अली अनवर ने मसावात की जंग लिखी, जिस अली अनवर पे हमेशा अशराफ वर्ग ने ये आरोप लगाया कि वो मुस्लिम समाज को बांट रहा है, आज तक मैं बहुत सम्मान करता हूं उनका। हम लोग जो आंदोलन में आए उनकी किताब पढ़ के आए, और उन्होंने पूरे कम से कम बिहार में तो आंदोलन का इतना प्रभाव रहा कि लालू प्रसाद का जो एम वाई समीकरण था, यानी मुस्लिम और यादव, उसमें मुस्लिम मतलब upper class Muslim, forward Muslim जो अशराफ था उसका कम्बिनेशन, उसको तोड़ के नीतीश की तरफ उस पूरे भीड़ को, पसमांदा को ले आना, वो बहुत pasmanda politics को बहुत कामयाबी से उन्होंने धरातल पे उतारा, इसमें कोई दो राय नहीं। और मुझे लेकिन बहुत हैरत हुई कि जिस अली अनवर ने मसावात की जंग लिखी, जिस अली अनवर ने पसमांदा टर्म पॉइंट किया उनके लीडरशिप में, आज अली अनवर वो लेटर लिखता है प्रधानमंत्री को तो कहता है as a Muslim we are demanding. जब एज ए मुस्लिम ही आपको डिमांड करना था तो फिर मुस्लिम लीग में क्या बुराई थी, भाईजान लोगों में क्या बुराई है? वो तो एज ए मुस्लिम दिन भर रोते रहते हैं कि एक भी मुसलमान नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट में। फिर पसमांदा शब्द शब्दावली बनाने का मतलब क्या है? मुझे बहुत, मैं आश्चर्यचकित हूँ, मुझे बहुत दुख भी हुआ। और ये जो, और फिर वो कह रहे हैं कि ये मुस्लिम समाज को भारतीय जनता पार्टी बांटना चाह रही है, बांट के वोट लेना चाह रही है।
भाई साहब यही इल्जाम तो आदरणीय अली अनवर जी पर भी है कि आपने मुस्लिम समाज को बांट दिया है। तो एक अजीब सी लग रहा है, मुझे लग रहा है कि वो व्यक्तित्व और इस व्यक्तित्व में बहुत फर्क आ चुका है। अब वो किस वजह से है उसकी एक अलग, मैं बहुत व्यक्तिगत किसी पे बात करना पसंद नहीं करता हूँ। दूसरा जो है, आप एक देखेंगे कि वो मैं वो उदाहरण भी दे रहे थे कि जैसे शिया सुन्नी का विभेद करके भारतीय, ये कोई विभेद भारतीय जनता पार्टी ने नहीं किया है। मुसलमानों के जितने मसलक हैं या जो अशराफ, पसमांदा, अरजाल, अजलाफ, ये सब भारत सब जो है अरबी भाषा के शब्द है, इस्लामिक फिक्र में लिखा हुआ है, कुफू का सिद्धांत है, खलीफा कौन बनेगा ये पहले से तय, किसी ब्राह्मण ने नहीं लिखा इस्लामिक फिक्र में जाके कि साहब ये खलीफा शेख सैयद बनेंगे खलीफा, है ना। फिर शिया लोग कहते हैं कि नहीं जो है सिर्फ जो है हुसैन के जो लड़के हैं, फातिमा अली के जो लड़के हैं, वही खलीफा बन सकते हैं और कोई खलीफा नहीं बन सकता है। ये किसी ब्राह्मण ने नहीं लिखा है। और जो पहले खलीफा जब अबू बकर चुने जा रहे थे इस आधार पे कि अइमतुल मिनल कुरैश की खलीफा कुरैश से होगा, कुरैश तो पैदा होते हैं ना, कुरैश तो आप पढ़ लिख के बन नहीं सकते हैं, तो वहां कोई पंडित जी नहीं बैठे हुए थे मनुस्मृति लेके कि खलीफा इसको तय करो भाई। तो ये सब जो चला आ रहा है उसके अगेंस्ट अली अनवर का बड़ा काम है।
हम्म। पंडित जी ने तो ये लिखा है कि कोई भी व्यक्ति ब्राह्मण बन सकता है कर्म के अनुसार।
लेकिन <laughs> जी जी, इस पे तो आप आपने चैलेंज भी कर रखा है।
ये ये तो ये तो मुझे आपसे, आप लोगों को भी मैं कई बार कह चुका हूँ कि आपके जो प्रबुद्ध वर्ग है उसको भी ये समझने की ज़रूरत है कि वो भी जब मनुस्मृति का इंटरप्रिटेशन करते हैं या भारतीय शास्त्रों का करते हैं तो वो भी जो अंग्रेज लिख गए या जो अंग्रेजों के हिसाब से सैयद अहमद खान लिख गए उसके हिसाब से वो उसका इंटरप्रिटेशन करते हैं, उनको भी सही विमर्श जानने की आवश्यकता है।
जी जी, और मैं इस पे भी कह दूं, देखिए भारतीय जनता पार्टी एक राजनीतिक पार्टी है, उस पर ये आरोप लगा रहे कि नहीं मुसलमानों को बांट के वोट लेना चाह रही है। तो मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय की बात करके वोट लेने को ये समाज को बांटना हो गया। आप हिंदू समाज में दलित पिछड़ा करके समाज
तो, तो समाज ऐसे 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 समाज को बांटने में क्या बुराई है? समाज को बांटने में क्या बुराई है?
जी
मुस्लिम समाज तो वैसे भी शिया, सुन्नी, बरेलवी और देवबंदी और अहले हदीस और पता नहीं कितने कितने फिरकों में पहले से बटा हुआ है, उसको और थोड़ा सा बांट दे अगर, तो मतलब अगर मुसलमान जो है वो हिंदुओं को बांट के वोट लेते रहे कि साहब हाँ ठीक है मुसलमान एक जगह वोट देते हैं, हिंदू जो है उनके कुछ तबकों को बांट लो, तो वो तो ठीक है।
मैं उस मैं उस पे मैं उस पे आता हूँ। जी
तो अगर भाजपा भी ये पॉलिटिक्स कर रही है तो उसमें क्या बुराई है, करना चाहिए।
जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं मैं उस, वही बात कह रहा था कि हिंदू समाज में सामाजिक
और वो भाजपा अगर बांट भी रही है, वो कह भी रही है कि वो कह रहे, मैं तो कहता हूँ कि ये फॉल्ट लाइन जो है, ये फॉल्ट लाइन एग्जिस्ट यदि करती है तो ये फॉल्ट लाइन, इसमें जो अशराफ वर्ग है, ये अशराफ वर्ग तो पूरी तरह से 101% देश विरोधी है, इसको तो अलग हर हालत में करना ही चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मैं उदाहरण के तौर पे कह रहा हूँ, जो तथाकथित इस देश के सेकुलर लिबरल लोग भी हैं हिंदू समाज में, आप जानते हैं हिंदू समाज में सामाजिक न्याय इस तरह से कि उसकी सामाजिक न्याय की बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, कोई पिछड़ों का वोट की राजनीति कर रहा है, कोई दलित वोट की राजनीति कर रहा है, तो वो बांटना नहीं है समाज को। मुस्लिम समाज में जब दलित पिछड़े की बात हो रही है तो साहब ये समाज को बांटना है, मोदी जी बांटना चाह रहे हैं, मोदी जी देश बांटना है, सब चीज बांटना ही चाहते हैं, सारा जोड़ यही लोग करना चाह रहे हैं। एक चुने हुए प्रधानमंत्री को इस तरह की बात करना ठीक है, समस्याएं हैं, मैं मानता हूं कि थोड़ी सी सांप्रदायिकता है, ये है, लेकिन एक पहल अच्छी हुई है। एक जब अच्छी पहल हुई तो इसके समाज में, और जब आप सामाजिक कार्यकर्ता हैं, जिस समाज की कोई बात आज तक किसी ने नहीं किया, सारा झोली भर भर के इन लोगों ने वोट लिया। इस उत्तर प्रदेश की विधानसभा चुनाव में भी रिपोर्ट है कि चौहत्तर पचहत्तर परसेंट पसमांदा का वोट अकेले समाजवादी पार्टी ने लिया, लेकिन मंत्री भारतीय जनता पार्टी बना रही है। आप भर भर के वोट लेते हैं पसमांदा का, और पसमांदा को राजनीतिक भागीदारी, संगठन में भागीदारी नहीं दे रहे हैं। अब जब भागीदारी की बात हो रही है, आपको लग रहा है कि फिर ये तो बिखरा होगा, हमारे वोटर उधर रही कहीं चले जाएं, तो बांट रहे हैं, बांट रहे हैं, बांट रहे हैं। आप भी राजनीति कीजिए, आप भी पसमांदा का वोट लीजिए, उसमें क्या दिक्कत है? प्रधानमंत्री जी घर बना के जो है वो गैस सिलेंडर दे के वोट ले रहे हैं, आप भी लीजिए, आपको किसने रोका है? वो मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय के, आपके पास तो सबसे ज्यादा वोटर है पसमांदा, लेकिन आप को ये मुस्लिम एक मोनोलिथ चाहिए, एक, एक बिल्कुल एक घेटों में बना रहे, इनको वोट देता रहे। देखिए, अगर राष्ट्र की सही अभ्युदय की बात हो रही है तो हर वंचित समाज को मुख्य धारा में जोड़ना ही पड़ेगा। और प्रधानमंत्री जी मुस्लिम समाज के वंचित समाज को अगर मुख्य धारा में जोड़, हमने पहले भी कहा कि उनको वोट नहीं चाहिए, वो बिना पसमांदा के वोट के दो बार प्रधानमंत्री बन चुके हैं, तीसरे बार भी बन जाएंगे। लेकिन वो अंत्योदय के कार्यक्रम सबका साथ सबका विकास के तहत इनको भी जोड़ना चाहते हैं। एक दूर दूर की सोच है उनकी, लोगों को बड़ी तकलीफ हो रही, मैं इसको उचित नहीं समझता कहीं से। जी
मेरा दर्शकों से अनुरोध है कि आप अपने प्रश्न faiyaz ahmad fyzie साहब से पूछ सकते हैं। इसके साथ आपसे ये भी अनुरोध है कि कृपया आप इस वीडियो को शेयर करें, इसको लाइक करें, और आपसे हमें यह भी अपेक्षा है कि आप हमें आर्थिक सहयोग भी करेंगे और उसके लिए हम आपसे अभी और भी अनुरोध इस वीडियो में करते रहेंगे। तो मैं आपसे एक और प्रश्न पूछना चाहता हूं जो बड़ा स्पष्ट सा दिखाई पड़ता है।
जी।
क्या आपको लगता है कि ये पसमांदा आंदोलन के कारण ही हमारे बड़े-बड़े जो अशराफ लोग थे, मुख्तार नकवी साहब और एम जे अकबर साहब और क्या नाम है उनका, ज़फ़र इस्लाम, इन तीनों का राज्यसभा टिकट रिपीट हुआ?
सैयद, आप आप सैयद नहीं लगाएंगे गुनाहगार हो जाए, न, न, नाम से पहले सैयद लगा लिया कीजिए वरना गुनाहगार हो जाएंगे आप।
हाँ, सैयद, हाँ, सैयद मुख्तार अब्बास नकवी और क्या नाम है उनका, सैयद ज़फ़र इस्लाम और सैयद एम जे अकबर।
<laughs> जी जी
जी, तो इन सैयदों को बाहर निकालने में आप लोगों के कारण हुआ है क्या ये?
जी।
देखिए, मैं, हम लोग जो लगातार प्रश्न उठा रहे थे मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय की, और आपके मंच से ये बात बहुत दूर तक गई है, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि कहीं ना कहीं ये बात सुनी गई है और विशेष रूप से रूलिंग पार्टी ने इस बात को सुना है और उसको लगा है कि नहीं, मुस्लिम समाज में ये जो वंचित तबका है, जो उनका मुसलमान है, ये बाहर से आया हुआ नहीं है, ये इसी सभ्यता से, और पसमांदा अपनी सभ्यता संस्कृति को प्रैक्टिस भी करता है। यह अलग बात है कि उसके अंदर अपराध बोध डाला जाता है, भोजपुरी बोलने पे, मैथिली बोलने पे, अवधी बोलने पे।
अभी कहाँ प्रैक्टिस करता, सारे तो तबलीगियों के चक्कर में पड़े हुए हैं।
नहीं नहीं आ, मैं आपको बताऊं, तबलीगी जमात में जाने वाला पसमांदा भी जब घर आता है तो अपनी माँ से भोजपुरी में बात करता है, अपनी अप, और उसकी माँ साड़ी पहनी रहती है।
तो ये तो ये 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 तो ये तो ये तो ये तो कुफ्र है।
तो ये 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 जो ऊपर से इम्पोजिशन हमने बताया, एक, एक उदाहरण आपको हमने शायद आपसे शेयर किया होगा। मैं एक बार प्रकाशम डिस्ट्रिक्ट में गया था, वो आंध्र प्रदेश में, तो वहां मैंने पूछा एक लड़के से कि आपकी भाषा, वो वहां पे हिंदी जो बोलते हैं थोड़ा सा उसको दक्कनी उर्दू ये लोग कहते हैं, थोड़ा सा हिंदी हिंदी की तरह है। हमने पूछा कि भाई आपकी भाषा तो तेलुगु है ना आपकी मदर लैंग्वेज, तो उसने अपने दूसरे साथी से तेलुगु में पूछा कि क्यों हम लोग की भाषा तेलुगु तो है नहीं, हम लोग की भाषा तो उर्दू है। उसने तेलुगु में कहा इनको कि हाँ उर्दू है, बोल दो हमारी भाषा उर्दू है। तो उसने कहा कि भाई हमारी मातृभाषा उर्दू में है। ये बात वो अपने दोस्त से तेलुगु में कंफर्म कर रहा है। तो इस तरह का इम्पोजिशन उर्दू का है हमारे ऊपर। तो इम्पोजिशन है, एक गिल्ट हमारे अंदर डाला जाता है, अपराध बोध कि तुम उर्दू का तलफ़्फ़ुज़ तुम्हें अच्छा नहीं है, तुम शेरवानी नहीं पहन पाते हो, तो वो प्रैक्टिस करता है। ये ये जो देशज मुसलमान है, जो वड़ा खाता है, सांभर खाता है, बंगाल में भात खाता है, वो बिरयानी नहीं खाता है, उसकी शादी में बिरयानी नहीं बनती है, तो उसको मुसलमान वंचित है, उसको लाने की आगे बात। तो कहीं ना कहीं मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि पसमांदा आंदोलन की वजह से ये बात सुनी गई और प्रथम दृष्टिया पहले जो हमारा उत्पीड़क अशराफ वर्ग है वो डी पावर हो रहा है। ये पसमांदा आंदोलन के लिए और इस देश में बसने वाले भारतीय मूल के नब्बे प्रतिशत मुसलमानों के लिए एक अच्छा शगुन है कि उनका जो उत्पीड़क है, जो शोषक है, वो डिपावर हो रहा है और फिर भागीदारी भी मिलेगी, जैसा कि अच्छा अच्छा शगुन दिखाई दे रहा है।
अब अब मैं आता हूँ, ये जो भारतीय जनता पार्टी का ये जो प्रोग्राम है, तो ये प्रोग्राम इन्होंने बनाया है यदि पसमांदा के लिए, तो वो जमाल सिद्दीकी और शाहिद अख्तर कैसे लागू कर पाएंगे?
जी। हाँ बिल्कुल अच्छा सवाल पूछा आपने, इस पे हम लोगों ने बात भी किया हुआ है। मुझे लगता है कि उस चर्चा का भी कहीं ना कहीं बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है ये पूरी जो नई पसमांदा नीति बनी है। देखें, अगर कोई भी व्यक्ति है विचार, जी
जब मैं एक बार दर्शकों को बता दूं, दर्शकों को बता दूं जिनका मैंने नाम लिया, तो जमाल सिद्दीकी जो हैं वो अशराफ हैं और वो BJP माइनॉरिटी मोर्चा के अध्यक्ष हैं।
और उन्होंने बड़े तपाक से जब नूपुर शर्मा जी को सुप्रीम कोर्ट ने कहा था तो बड़े तपाक से कहा था कि नहीं नहीं नूपुर शर्मा को तुरंत ऐसा कर लेना चाहिए। तो उसके बाद हमने उनको काफ़ी कुछ खरी खोटी भी सुनाई थी। वो बिल्कुल उन्होंने अपना जो मुस्लिम चरित्र के या अशराफ चरित्र के वो तुरंत उस समय उन्होंने उजागर कर दिया था। तो उनके हाथ में इस नीति के कार्यान्वयन का भार है। और दूसरा आरएसएस की तरफ से वो मुस्लिम राष्ट्रीय मंच है जो कि वैसे भी पसमानदा की कब्रगाह है और पूरी तरह से अशराफ के हाथ में है। तो यदि कार्यान्वयन इस नीति का उनके हाथ में है तो आप उनसे क्या किसी तरह का तसव्वुर कर सकते हैं, क्या किस तरह का आप उनसे तवक्को कर सकते हैं?
हाँ बिल्कुल, इस पे हमारी हमारी भी शंका है और हम लोगों ने तो मुस्लिम राष्ट्रीय मंच को बिल्कुल इनकार किया कि ना हमें मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड चाहिए ना मुस्लिम राष्ट्रीय मंच चाहिए, मुस्लिम नाम पे हमें कुछ नहीं चाहिए। लेकिन मुझे लगता है कि जो भारतीय जनता पार्टी के नीति निर्धारक लोग हैं वो इस बात को लेकर सचेत भी हैं, मुझे ऐसा लगता है। और और अगर कोई विचारधारा से जुड़ता है मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय से, तो अब तो ये पार्टी के इंटरनल इशू है, पार्टी इसको कैसे हैंडल करती है ये वो देखेगी। लेकिन हम ये जरूर देखेंगे कि जो अशराफ हैं भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो इसको कर रहे हैं, तो हम हम तो उन पर बिल्कुल फेथ नहीं करते, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी में हो चाहे समाजवादी पार्टी में हो। हमारे लिए वो कम्युनिस्ट अशराफ भी वही सोचता है, मौलाना अशराफ भी वही सोचता है। हमारे लिए प्रोग्रेसिव अशराफ भी वही है और राष्ट्रवादी अशराफ भी वही है और मौलवी अशराफ भी वही है। वो सबको इंस्लेव हमें बना के रखते हैं। तो हम तो उन पे बिल्कुल भरोसा नहीं करने जा रहे, बिल्कुल क्लियर बात है। तो आपका ये डाउट है, मेरा भी ये डाउट है। अब इसको कैसे टैकल किया जाता है, समाज कैसे रिस्पॉन्स करता है, कितना समाज भारतीय जनता पार्टी से जुड़ पाता है, भारतीय जनता पार्टी कितना समाज को जोड़ पाती है, ये तो आगे की चीजें और भी बहुत सी चीजें हैं। sneh yatra को कितना रिस्पॉन्स मिलता है।
नहीं, लेकिन अगर ये जमाल जमाल सिद्दीकी और शाहिद अख्तर और दूसरी कौन है वो भी महिला है आपकी मुस्लिम राष्ट्रीय मंच की, या इंद्रेश कुमार के माध्यम से होगा तो jaipur dialogues भी इसका विरोध करेगा।
हाँ, हम भी विरोध करेंगे। आप आप पसमांदा की बागडोर अशराफ के हाथ में देंगे, हिंदू के हाथ में दे देंगे तो हम कबूल कर लेंगे, क्योंकि हिंदू कहीं ना कहीं दयालु भी होता है, सहिष्णु भी होता है और न्यायिक चरित्र भी होता है। हम हम अपना देखिए, शेख सैयद मुगल पठान पीछे आओ भाईजान का हमारा नारा, अब वो हम नहीं चलेंगे। इसीलिए हम हमने देखिए, हमने भारतीय जनता हमने आपके मंच से बहुत जिम्मेदारी ईमानदारी से हमने कहा कि आप एक अशराफ मौलाना को पद्म विभूषण देते हैं, हमने उसका भी अपोज किया था। आप आप हमसे चाहते हैं वीर अब्दुल हमीद पसमांदा दे और एपीजे कलाम दे और अशराफ मौलवी को आप पद्म विभूषण दे, फिर भी हम एपीजे कलाम और वीर अब्दुल हमीद देश देश से पसमांदा ने पैदा किया, कबीर पैदा किया है।
ओ वहीदुद्दीन वहीदुद्दीन खान साहब पद्म भूषण पद्म विभूषण दोनों ले चुके थे।
तो ये जी
वो तो वो तो रुखसत हो गए, वरना उनको भारत रत्न भी मिल जाता जीते जी।
जी जी हाँ हाँ, तो ये ये आपको देखना पड़ेगा कि
मरणोपरांत दे भी दे तो पता नहीं क्या बात है। और उनके जो सुपुत्र हैं वो क्या क्या लिखते हैं वो आप सब जानते हैं।
जी जी, और ये ये लोग तकैया के उस्ताद होते हैं। और तकैया का मैं ये भी एक बात बता दूं, तकैया सैयद इनबॉर्न उसको वो, वो क्वालिटी है कि वो तकैया कर सकता है, लेकिन और कोई दूसरे नस्ल का करना चाहे तो उसको बहुत इबादत करनी पड़ेगी, बहुत चिल्ले लगाने पड़ेंगे। वो जब पाए का बुजुर्ग हुआ तब उसको अलाउ हुआ कि हाँ तकैया कर सकते हो। वो इतना उसको आप आसान मत समझिए कि जो उठा वो तकैया कर लिया, उसके लिए उसके लिए भी क्वालिटी होनी चाहिए। सैयद लोगों को तो भाई इनबान वो खलीफा है, तो बात ये बात समझनी होगी। और देखिए जो भारतीय मूल का मुसलमान है, चूंकि उस देश की सभ्यता संस्कृति का, इस देश की मिट्टी का बना है, तो कहीं ना कहीं उसके अंदर वो सब चरित्र दिखाई देते हैं, चाहे जितना उनका अरबीकरण ईरानीकरण आप कर लीजिए, कहीं ना कहीं होते हैं। हमें उसी चीज को जगाना है। देखिए हम दोनों पे काम कर रहे हैं और हमने कहा कि हमारी जिम्मेदारी ज्यादा है समाज को अवेयर करने की कि भाई आप धोती पहने इट्स ओके, आपके शादी में हल्दी लग रही है इट्स ओके, इस्लाम भी इसकी इजाजत है, इसीलिए हम इस्लाम का जो उर्फ का कॉन्सेप्ट है उसके अकॉर्डिंग बात करते हैं। तब थोड़ा सा पसमांदा को बात भी समझ में आए कि नहीं भाई संवैधानिक रूप से भी और धार्मिक रूप से भी इसमें कोई दिक्कत नहीं। अशराफ ले आता है इसलिए उसने कुरान नहीं पढ़ने दिया, फिक्र नहीं पढ़ने दिया, अपने फिक्र के हिसाब से, अपने कुरान के इंटरप्रिटेशन के हिसाब से हमें इस्लाम समझाता है। तो अब तो धीरे धीरे चीजें बदल रही हैं। मुख्य देखिए हमारा काम पहले से चल रहा है, लेकिन अब प्रधानमंत्री के कहने से थोड़ी सी हरकत हुई है और इसमें तेजी आई है। और ये बहुत, मैं समझता हूं कि भारत के इतिहास में अब तक का सबसे सुनहरा मौका है पसमांदा समाज को अपने सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, शैक्षिक उत्थान करने में, जो कार्यक्रम चला उसको तेज करने में, अपने को पहचानने में, अपनी जड़ों से जुड़ने में, उसमें कोई आस्था के परिवर्तन से कोई दिक्कत नहीं है। अभी देखते मैं, मैं तो बहुत पॉजिटिव हूँ, देखते स्थिति कहाँ तक पहुंचती। एक बात मैं पिछली बात में कहना भूल गया था जब आपने कहा कि अशराफ को बिल्कुल हटा देना चाहिए, बिल्कुल सही बात। आप देखेंगे एक तो पसमांदा पॉलिटिकल स्फेयर में नहीं आ पाता, इक्का दुक्का आए भी हैं पसमांदा, जैसे अली अनवर भी आ गए, या और भी बिना पसमांदा की राजनीति किए, पसमांदा की बात किए भी आ गए, अपनी मेहनत से जो भी आ गए। आपने कभी किसी भी पसमांदा मूल, पसमांदा ओरिजिन के किसी भी नेता के मुंह से कोई भी इस तरह की भड़काऊ और नफरती बयान आपने नहीं देखा होगा। लेकिन अशराफ नेता नेताओं के मुंह से आप हमेशा सुनते होंगे, एक आध दिन, एक आध दो दिन वो नॉर्मल बोल ले, वो हमेशा भड़काऊ बयान, चाहे वो आजम खान हो चाहे वो वैसी हो, आ, आप पार्टीशन के बाद से देखते चले आए, तो इस तरह के राय। और वो भड़काऊ बयान पसमांदा चाहे अहमद हसन थे भारतीय जनता समाजवादी पार्टी में, या और भी बहुत से नेता रहे हैं, कभी आप किसी पसमांदा ओरिजिन के आदमी से इस तरह की नफरती और हिंदुओं को बुरा कहना, इस तरह की बयान नहीं सुनेंगे। उसकी वजह है कि उसके चरित्र में इस तरह की चीजें नहीं जैसे और इंडिजिनस लोग। लेकिन अशराफ वर्ग हमेशा भड़काऊ बयान, भड़काऊ बात करना, फिर रोने भी लगना, विक्टिम कार्ड भी खेलना, ये उनका चरित्र रहा है। जी संजय जी।
लेकिन अभी जो पीएफआई का मॉड्यूल पकड़ा गया है आपके पटना में और दरभंगा में, तो उसको तो ऑपरेट करने वाले ज़्यादातर पसमांदा ही।
नहीं, मैं मैं इस इससे सहमत नहीं हूँ। मैं देखिए ऑपरेट करने वाले तो मैं नहीं मानूँगा कि ऑपरे, ऑपरेट करने वाले तो यही होते हैं। पसमांदा इतना वो इस्लामिक हुकूमत के लिए या जो वर्किंग क्लास है, जो कभी राजा नहीं रहा है, वो राज्य वापसी की लड़ाई कैसे लड़ेगा? हाँ, उसको बरगला के समझा बुझा के उसमें शामिल जरूर किया जा सकता है, ये मैं मान सकता हूँ। फूड सोल्जर हो सकते हैं, ऑपरेटर नहीं हो सकते। ऑपरेटर सब भाईजान लोग होते हैं। चाहे अभी देखिए मस्जिद वन मूवमेंट का भी हम लोगों ने चर्चा किया था, फिर ये पीएफआई जो साउथ इंडिया से निकली है, इसकी भी बात सुनने में आ रही है। तो इस समय समय पे इस तरह की चीजें जो है, फिर हम लोगों ने एक बार चर्चा किया था उत्तर प्रदेश में एक सैयद मौलाना है जिन्होंने फतवा ही दे दिया कि किसी गैर मुस्लिम को वोट देना हराम है, वो भी किस तरह का हराम है, सुअर के गोश्त के खाने के बराबर हराम है, बताइए बताइए। तो इस तरह की बात ये लोग करते रहते हैं। तो देखिए अशराफ इस देश को विजित प्रदेश समझता है, उसको लगता है कि ये हमारे बाप दादा की तलवार से जीती हुई भूमि है तो ये हमारी है, चाहे जैसे, इसीलिए वो हमेशा उस चीज को वापसी करने के लिए प्रयासरत रहता है, जो उसके चरित्र में दिखाई देता है, एकदम स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। आपका मैं धन्यवाद दूंगा कि आपने पहले से इसको आइडेंटिफाई कर रखा है। दूसरा, <clears throat> जो इंडिजिनस मुसलमान है उसको इससे बहुत फर्क नहीं पड़ता है। वो अलग बात है कि उसको इस्लाम के नाम पे तबलीगी जमात, जमात इस्लामी और भी जो संगठन है वो ले जाके अरबीकरण ईरानीकरण करते हैं। अब वो जो है धोती छोड़ के शेरवानी पहनने लगता है, लेकिन फिर भी उसके अंदर अभी बहुत ही, चूंकि भारतीय मिट्टी का है इसलिए बहुत सी भारतीयता बची होती है, हमें वही काम करने की आवश्यकता है। तो दोनों के एटीट्यूड में मैं आपको जमीन आसमान का फर्क, फर्क आप, आप देख लीजिए, ऐसी जगह से अगर किसी को टिकट मिल भी जाता है तो वो उस तरह से जारियत के साथ चुनाव नहीं लड़ पाता, हार पाता। और, और अशराफ को आप टिकट दीजिए तो पूरा एकदम, जैसे आपने वहां चुनाव में देख लीजिए जो आजमगढ़ का उपचुनाव हुआ है कि, कि बसपा ऐसी पार्टी से एक अशराफ को टिकट मिल गया तो उसने देखिए कितना सारे लोग अंदर से बाहर से उसको सपोर्ट करके बिल्कुल वो, वो ले आए, ढाई पौने तीन लाख वोट पा गए। कोई पसमांदा होता तो हमें नहीं लगता कि दस हजार भी वोट मिलता है। तो ये इनका सत्ता वापसी हमारी चीज है। और वो एक बात और कह दूं, ये इस देश के हिंदू और पसमांदा दोनों को ये माल गनीमत समझते हैं, वार बूटी समझते हैं कि साहब जंग में जीती हुई माल है तो इसलिए हम गुलाम बना के रखें। अब चूंकि हिंदुओं का, हिंदू बड़ी संख्या में देश है, संविधान है, ये चल रहा है वो चल रहा है, तो वो उनको दूसरे हिसाब से मैनेज करते हैं, कहीं अलतकैया से मैनेज कर लेते हैं, कहीं समझा बुझा के। और पसमांदा को तो बिल्कुल वो वैसे ही मैनेज कर रहे हैं जैसे उन अपने शासन काल में मैनेज करते थे, डरा के धमका के, मजहबी एतबार से कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, पेट पे लात मार के, तो वो पसमांदा के साथ चल रहा है। इसीलिए हम कहते हैं कि हमारी सबसे पहली लड़ाई जो है अशराफवाद से आजादी की हमारी लड़ाई। जी
जी, तो अब आप मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स को कैसे देखते हैं, क्या ये होनी चाहिए?
देखिए, मैं मैं इस पे अपनी व्यक्तिगत राय रख दूं, फिर आंदोलन का। देखिए, व्यक्तिगत रूप से मैं इस पे बहुत सोच रहा हूँ। देखिए, हम अल्पसंख्यक का जो विमर्श है इस देश में, मैं हमेशा कहता हूँ कि इस देश में अल्पसंख्यक का मतलब कागज पे क्या लिखा हुआ वो मैं नहीं जानता, प्रैक्टिकली जो है इस देश में अल्पसंख्यक का मतलब मुसलमान होता है, मुसलमान का मतलब अशराफ होता है। तो अल्पसंख्यक विमर्श का, मुस्लिम विमर्श का सारा फायदा अशराफ उठाता है। मैं हमेशा कहता हूँ इस देश में मुसलमान होने के जितने फायदे हैं, राजा बनने से लेके मलाई काटने तक, वो सब अशराफ वर्ग को है। इस देश में मुसलमान होने के जितने नुकसान है, दंगे में मार, मारे जाने से लेके मॉब लिंचिंग लिंचिंग तक, वो पसमांदा उठाता है। इसीलिए हम अल्पसंख्यक और मुस्लिम विमर्श के ही विरोधी, और आज से नहीं, हम पार्टीशन में उन्नीस सौ अड़तालीस में नूर मोहम्मद साहब ने कहा था कोई राजनीतिक पार्टी मुसलमानों की नहीं होनी चाहिए, और कहीं नहीं होती। माइनॉरिटी की पार्टी आप कहीं यूरोप में भी चले जाइए नहीं होती है। तो अल्पसंख्यक मंत्रालय जो अल्पसंख्यक है, मेरा अपना समझना है कि जो सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय है उसी में इसको एक डिपार्टमेंट बना के रख देना चाहिए और मंत्रालय खत्म करके, और उसमें जो रियल माइनॉरिटीज हैं, जो बौद्ध हैं या जैन हैं या और भी जो हैं, जो भाषा, और सिर्फ अल्पसंख्यक में सिर्फ धार्मिक अल्पसंख्यक की क्यों बात होती है, भाषाई जो अल्पसंख्यक है, जो डब्ल्यू एच ओ की वो जो यूनाइटेड नेशन की जो डिफिनेशन है वो तो सिर्फ धार्मिक नहीं, भाषाई जो है उसमें भी बहुत से बहुत से लोग आएंगे। तो उसको सही माने में अब थोड़ा सा स्थिति बदल भी रही है। अल्पसंख्यक आयोग जो केंद्रीय अल्पसंख्यक आयोग है उसके अध्यक्ष सिख हैं, उसमें भी बात होनी चाहिए। तो हम तो इसके विरोधी हैं। दूसरा आंदोलन भी ये कहता है कि हम जो है, नूरुल ज़िया कहते हैं कि हम लोग जो अल्पसंख्यक नहीं है, हम इस देश के दूसरे बड़े बहुसंख्यक समाज हैं। तो इसको देखिए पसमांदा आंदोलन को एड्रेस करना चाहिए, और बहुत अच्छी बात है कि ruling party Bharatiya Janata party इसको एड्रेस कर रही है। एक दिन में रातों रात में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, धीरे धीरे संगठन के लोगों से, समाज के लोगों से जब वार्तालाप पड़ेगी, जब भाईजान बीच से निकल जाएंगे भाईजान लोग, और डायरेक्ट जब है सरकार या हिंदू समाज जब पसमांदा समाज से डायलॉग में जाएगा, तो भोजपुरी बोलने वाला हिंदू भोजपुरी बोलने वाला पसमांदा से आसानी से बात कर लेगा, भाईजान की तो उर्दू बोलने की हमारी वो मजबूरी नहीं रह जाएगी। तो ये जब आपस में डायलॉग होंगे sneh yatra के द्वारा या और भी बीच में से जो हमें जो लीड करता है पसमांदा को, वो अशराफ जब निकल जाएगा, तो मैं समझता हूं कि स्थिति थोड़ी सी अच्छी भी हो जाएगी, भिन्न भी हो जाएगी, और फिर डायलॉग जब शुरू हो जाएगा, देखिए ये शास्त्रार्थ का देश है, ये देश सत्यमेव जयते का देश है, और दोनों चाहे हिंदू हो चाहे पसमांदा हो, उसी के वाहक हैं, उनके खून में वो चीज है। तो मैं समझता हूं कि काम अच्छे से होगा और एक सही दिशा में होगा। अशराफ वर्ग एक मोनोलिथ समाज से आया है। देखिए मैं एक बात कह दूं, अशराफ वर्ग अरब ईरान का जो समाज है ना, वो, वो एक रूप समाज है, समरूप समाज है, और वहाँ विरोध की आवाज को बर्दाश्त करने का कल्चर ही नहीं है। वो विरोध की आवाज को सहिष्णुता ही नहीं, असहिष्णु होते हैं और तुरंत उसको दबा देते हैं। इसीलिए उनका नेचर डोमिनेंसी का है कि वो बस इसको खत्म कर दो। भारत में क्या है, पिछले 5000 साल से हम, हम भाषाओं की विभिन्नता के साथ, धार्मिक आस्थाओं की विभिन्नता के साथ और कल्चरल विभिन्नता के साथ, आप तेलुगु का कल्चर और बंगाल का कल्चर बिल्कुल अलग अलग है, दोनों के पसमानदा भी बिल्कुल अलग अलग है, दोनों जगह के हिंदू भी बिल्कुल अलग अलग भाषाई आधार पर दिखाई देंगे, कल्चर के आधार पर, लेकिन दोनों एक साथ रहने के अभ्यस्त हैं और वो उनके ब्लड में, खून में। लेकिन अशराफ वर्ग के साथ ऐसा नहीं है, इसीलिए उसको विविधता जो है वो बर्दाश्त नहीं कर पाता है। आज भी देखिए, जब इनके हाथ में तलवार हुआ करती थी, आज भी बहुत पावरफुल, आप किसी भी अशराफ से, चाहे वो कम्युनिस्ट हो, चाहे सेकुलर हो, चाहे मौलाना हो, आप उससे किसी भी टॉपिक पे बात कीजिए, आप एक बार तर्क कीजिए, दो बार तर्क कीजिए, तीसरी बार जैसे ही आप तर्क में उसकी बात को काटेंगे वो गुस्से में आग बबूला हो जाएगा, चेहरा लाल हो जाएगा। तो क्योंकि उसको इस, वो इस चीज को जानता ही नहीं कि तर्क वितर्क क्या होती है, बस जो हमने कह दिया वो मान लिया जाए। तो ये जो कल्चरल डिफरेंस है, इसको भी हमें एड्रेस करने की आवश्यकता है। जी।
जी, तो मैं, मैं यहाँ पर सभी दर्शकों से अनुरोध करूँगा कि आप हमारा आर्थिक रूप से सहयोग करने के लिए आप हमारा जो लिंक दिया हुआ है नीचे चल रहा है, आप देख रहे होंगे, पेटीएम, पेपैल, जीपे, इस सब पे आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं और ये सारे लिंक जो हैं वो डिस्क्रिप्शन में भी दिए हुए हैं। एक अंत में आपसे प्रश्न पूछूंगा <clears throat>
जी।
कि आपका जो संगठन है, आप स्वयं कहते हैं कि अभी छोटा संगठन है, अभी एक तरह से ग्रोइंग स्टेज में है आपका संगठन, और इसमें पहले से ही दो फाड़ हो गए हैं, अली अनवर अंसारी साहब अलग ही हैं, आप लोग अलग।
जी।
तो आपका आधिकारिक वक्तव्य है आपके संगठन का कि आप यूनिफॉर्म सिविल कोड का समर्थन करते हैं। आपका ये भी आधिकारिक वक्तव्य है कि आर्टिकल 370 हटाए जाने का भी आप समर्थन करते हैं और राम मंदिर बनाए जाने का भी आप समर्थन करते हैं। ये आप लोगों का आधिकारिक वक्तव्य है। तो इसको जो आपका जो शेष पसमांदा समाज है जो अभी तक आपसे नहीं जुड़ा है, वो इसको कैसे देखता है और अशराफ इसको कैसे देखता है? क्या आपको अभी तक उन्होंने काफिर करार नहीं दिया?
आपका मुझे लगता है कनेक्शन थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है फयाज जी। हाँ बोले बोले।
जी, मैं सुना जा रहा हूँ।
हाँ, हाँ, आवाज़ आ गई आपकी, आवाज़ आ रही है आपकी?
जी जी, मेरी आवाज आ रही है?
जी हाँ, आ रही।
जी
आप आपको मेरा सवाल सुनाई पड़ गया?
हाँ, आपने कहा था, देखिए मैं आर्टिकल वो जो अनुच्छेद 370 था उसको हटने के बाद हम लोगों ने उसका सपोर्ट किया और जो है ये यूसीसी पे भी हमारा स्टैंड था कि यूसीसी होनी चाहिए। उसमें बस अगर उसमें जब भी वार्ता हो तो पसमांदा पक्ष को, पक्षकारों को भी बुला के उसको समझा जाए। उसकी ड्राफ्टिंग में अभी तो उसकी ड्राफ्ट भी नहीं हुई है, तो उसकी ड्राफ्टिंग में सिर्फ विदेशी मुसलमानों से ना हमसे पूछा जाए, क्योंकि विदेशी मुसलमान का कल्चर हमारा कल्चर अलग है। तो कल्चर ग्राउंड पे अगर आप कोई विशेष अधिकार देना चाहते हैं तो आपको पसमांदा का जो भारतीय कल्चर है उसके अकॉर्डिंग देना चाहिए। उस पर तो हम लोगों ने उसको सपोर्ट करने के साथ कहा था कि जब भी ड्राफ्टिंग हो पसमांदा पक्ष को भी उसमें दिया जाए।
नहीं, मैं मेरा मेरा प्रश्न ये था कि आपका जो शेष पसमांदा समाज है वो आपके इस स्टैंड को कैसे लेता है और अशराफ इस स्टैंड को कैसे लेता है?
जी। देखिए, अशराफ तो इस स्टैंड के बिल्कुल बिल्कुल खिलाफ में है। वो हमने बताया कि उसको मुस्लिम सांप्रदायिकता चाहिए, चाहे वो यूसीसी के बहाने हो जाए चाहे
आ, आपका ऑडियो भी गड़बड़ हो रहा है और अभी पिक्चर भी गायब हो गई है थोड़ी सी, थोड़ा सा मेरे ख्याल से आप हाँ एक बार लगता है कि एग्जिट होके वापस आ रहे हैं, तो आप लोग वेट करें क्योंकि अभी बहुत सारे प्रश्न भी हैं दर्शकों के, वो भी लिए जाने हैं और बड़े तगड़े प्रश्न हैं, तो आप लोगों को भी अच्छा लगेगा उन प्रश्नों का उत्तर अवश्य आना चाहिए। <clears throat> तो जो प्रश्न है वो मैं देख लेता हूँ क्या प्रश्न आ रहे हैं। जी, अभी वापस जुड़ रहे हैं फैज़ी साहब। फैज़ी साहब के वापस जुड़ते ही तुरंत वापस चालू हो जाएगा, इसलिए आप लोग जुड़े रहें, निकले नहीं बिल्कुल। प्रश्न मैं देखता हूँ, एक प्रश्न जो है वो पढ़ देता हूँ आपको कि एक प्रश्न आया है। करण How do I differentiate between a Pasmanda and Ashraf? ये कह रहे हैं कि साहब की दबा कुचला हुआ समाज, तो किसने इनको दबाया हुआ है? अशराफ बने रहने के लिए क्या इन्वेडर होना भी एक फैक्टर है? हाँ, <laughs> ये तो है मेरे ख्याल से। What do you feel Pasmanda Muslims will really vote for BJP as BJP is shown as Hindutva? नहीं, मुझे तो नहीं लगता कि वोट बहुत ज़्यादा इनको मिलने वाले हैं, लेकिन यदि अशराफ का वर्चस्व समाप्त हो जाता है तो यह सभी के लिए बड़ी उपलब्धि होगी। वोट मिले या नहीं मिले, अशराफ का वर्चस्व समाप्त हो जाए यदि मुस्लिम समाज से, तो सभी को रिलीफ मिलेगी, मैं ये ये जानता हूँ। और वो वर्चस्व समाप्त होना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि वो तक़लीद के ज़रिए, जहाँ आपको तक़लीद का कॉन्सेप्ट समझाया हुआ है, उसके ज़रिए वो करते रहते हैं। कुणाल शांडिल्य जी पूछ रहे हैं, सर सारे हिंदू कम्युनिटी के टाइटल मुस्लिम समाज में एज इट इज़ मिलते हैं, पर ब्राह्मण टाइटल मुस्लिम समाज में नहीं मिलता। फैज़ सर ऐसा क्या? फैज़ सर मुझे लगता है वापस जुड़ गए हैं। जी।
जी, मैं माफ़ी चाहूँगा, थोड़ा सी बारिश वारिश होने की वजह से थोड़ा सा नेटवर्क, हालांकि जब भी कभी मेरा नेटवर्क गड़बड़ भी रहता है तो आपके साथ बहुत बढ़िया हो जाता है, मैंने ये देखा है। <laughs> जी हाँ
<laughs> जी हाँ, तो आप वो प्रश्न बता दें उसका उत्तर।
हाँ, तो उस पर हम लोगों ने बहुत पॉजिटिव रखा था कि जो है यूसीसी पे भी हमने किया, तीन तलाक को भी हम लोगों ने सपोर्ट किया, क्योंकि तीन तलाक की पीड़ित हमारी महिला है। अशराफ के यहाँ तो सुबह खाला की लड़की से तलाक होता है, शाम को जो है दूसरी खाला की लड़की से शादी हो जाती है। लेकिन हमारे यहाँ चूंकि कल्चर वैसा नहीं है, हमारे यहाँ जो सेपरेशन हो जाता है उसको समाज में बहुत खराब समझा जाता है, इसलिए हमारे यहाँ पसमांदा समाज की तलाकशुदा लड़कियों के दोबारा रिश्ते नहीं मिलते, लड़कियों के भी नहीं और लड़कों के भी रिश्ते हमारे यहाँ दोबारा नहीं मिलते। फिर उनकी शादी दुआ से ही होती है, यानी जिस जो जिसकी सेकेंड मैरिज फिर सेकेंड मैरिज वाले से ही होती है। तो ये ये सब हम लोगों ने एड्रेस किया था। राम मंदिर पे भी हमने कहा था कि जो ये फैसला आ गया है इसको सबने कह दिया, तो उसको भी हम लोगों ने कहा कि चलो ठीक है, एक बात खत्म हो गई, जो है सुप्रीम कोर्ट का निर्णय था उस पर। लेकिन उस पर हम लोगों ने जो ये सवाल जरूर उठाया कि जो मस्जिद बनाने के लिए जो वो इन, इन लोगों ने बनाया था वो, तो वहां पे देखिए मंदिर वालों ने तो बड़ा सम्मान दिया वो जो हाशिम अंसारी जो उसके पिटिशनर थे उनके लड़के का, लेकिन जो अशराफ वर्ग ने जो मस्जिद बनाने के लिए जो जगह मिली है उसमें जो उन्होंने वो एक ये वक्फ की तरह कोई एक वो बनाया है, उसमें इकबाल अंसारी को रखना तो दूर, किसी पसमांदा को रखना दूर, इकबाल अंसारी तक को भी नहीं रखा और उनको मीटिंग तक में भी नहीं बुलाया। इससे आप अंदाजा लगाइए कि अशराफ का चरित्र हमारे लिए क्या है और हिंदू हमारे लिए क्या सोचता है। इसलिए हिंदू पसमांदा एकता मैं समझता हूँ कि जो है बिल्कुल वो नैसर्गिक है, नेचुरल है, और हिंदू पसमांदा गांव-गांव में मिल के रहते भी हैं।
लेकिन अभी तो आपका आपका अधिसंख्य पसमांदा समाज भी आपके साथ तो नहीं आ पाया है ना?
जी देखें, चूंकि आंदोलन उस तरह से बहुत मजबूत नहीं है, लेकिन प्रधानमंत्री की इस पहल से समाज के अंदर बहुत उत्साह है। देखिए, जब आदमी उससे जुड़ता है, अपने समाजात से जुड़ता है, उसको जब फायदा मिलता है तो उसको बात समझ में आती है। हाँ, और उसको पहली बार लग रहा है कि प्रधानमंत्री जब हमारी बात कर रहे हैं तो हम अशराफ की गुलामी से निकले। बड़ी एक आबादी है पसमांदा की जो सब कुछ जानती समझती है, लेकिन चूंकि वो इंस्लेव है, वो डरती है, घबराती है बात करने में। लेकिन जब इस तरह से समाज में खुल के जब चर्चा होगी, आप देखिए फेसबुक पे पसमांदा बिल्कुल दिखाई नहीं देता। अब अब, अब मैं समझता हूँ पंद्रह सत्रह अठारह साल के लड़के खुल के लिख रहे हैं, तो समाज में बहुत हरकत है इससे, और ये बहुत ही पॉजिटिव हरकत मैं, मैं समझता हूँ, और सबको इसको लेना चाहिए। और बराबर इसीलिए हमने कहते हैं मुस्लिम समाज में सामाजिक न्याय की चर्चा होनी चाहिए, उससे अशराफवाद टूटेगा, पसमांदा देशज पसमांदा भी अशराफ की गुलामी से बाहर निकलने का प्रयास करेगा जब उसको लगेगा कि हाँ स्थिति हमारे फेवर में है, हमारे अनुकूल है। जी
जी, अब हम प्रश्न ले लेते हैं। आप जब बीच में कनेक्शन कट गया था तब मैंने तो कुछ प्रश्न का उत्तर स्वयं दे दिया था, जिनका नहीं दिया वो ले लेता हूँ।
जी।
शांता जी पूछ रहे हैं या पूछ रही हैं, मुझे पता नहीं। नमस्ते both of you sir, as a common man how can I differentiate between a Pasmanda and Ashraf as I have boycotted all services and goods from Islamists, what about Shatrubodh?
जी। देखिए, इसके लिए तो आपको jaipur dialogue बराबर देखना होगा, और जो jaipur dialogue पे जो पसमांदा की डिबेट है उससे भी आपको ज्ञान मिलेगा, समझ में आएगी। मैं एक शॉर्ट कट शॉर्ट में कहता हूँ, एटीट्यूड से पहचान में आता है। पसमांदा आप देखेंगे कि वो उस क्षेत्र विशेष की थोड़ा सा कल्चर में डूबा रहेगा, वहाँ की भाषा बोलेगा, उसकी उर्दू उतनी हिसाब से अच्छी नहीं होती है, वो शक्ल सूरत भी पहचान में लिया जाता है। कुछ लोग अशराफवाद का खोल ओढ़े होते हैं, उस पसमांदा को पहचानना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी जब आपके आसपास आप अपने मुसलमानों को देखिए, जो मुसलमान आपके आसपास हैं, आप आप स्वतः आइडेंटिफाई खूब आसानी से कर सकते हैं कि हाँ कोई यार हमारा इंडिजिनस भाई कौन है और कौन बाहर से है। और अशराफ से जब आप बात करेंगे, एक तो वो एटीट्यूड से पहचान में आता है, दूसरा जो उसका इकोनॉमिक स्टैंडर्ड भी ऊपर होता है। बहुत कम पसमांदा गांव में आप जाएंगे तो इकोनॉमिक स्टैंडर्ड उनका अशराफ की तरफ से होता है। दूसरा, जब वो बात करता है अशराफ ना, तो कहीं ना कहीं आपको ये जरूर एहसास दिलाता है कि वो शासक वर्ग है और आप शासित वर्ग है। वो दस लाइन के बाद ग्यारहवीं लाइन में जरूर कहे कि हमारे बाप दादा यहाँ से आए थे, हमने यहाँ हुकूमत किया, ये हुकूमत किया। पसमांदा ये हुकूमत वाली बात आपसे नहीं कहेगा, और कहता भी है तो वो कहेगा कि मुसलमान, मुसलमान से कहेगा, वो अपने से नहीं कहेगा कि हमने, हमारे बाप दादा यहाँ है, वो कहेगा कि मुसलमानों ने इस देश में इतने साल हुकूमत किया, और अशराफ कहता है कि हमने इस देश से हमारे बाप दादा ने हुकूमत किया। तो एटीट्यूड से पहचान में आएंगे जब आप संपर्क में आएंगे, जो आपने अपनी पढ़ाई के जमाने से लेके आज तक आपने उसको पूरा एनालिसिस कीजिए तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। जी
जी, भारत भूषण जी कह रहे हैं कि जब आप कहते हैं कि दबा कुचला हुआ समाज है तो किसने इनको दबाया, उसका मैं उत्तर दे चुका हूँ, दबाया हुआ तो अशराफ का ही है।
भाई अशराफ ने भाई, देखिए, मसूद आलम फलाही ने अपने अपनी किताब में हर जगह पसकरदा लिखते हैं।
नेक्स्ट।
ये अली अनवर ने जो टर्म दिया था ये पसमांदा है। पसमांदा का मतलब जो पीछे रह, पसकरदा का मतलब जिनको पीछे किया गया है। तो अशराफ आज भी वो हमें आगे नहीं आने देता है, वरना क्या जरूरत है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, देखिए हमने पहले भी कहा था कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में एक देशज पसमांदा मुसलमान को एडमिशन लेना आसान है हिंदू यूनिवर्सिटी में, लेकिन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में हमारा एडमिशन लेना मुश्किल है, क्योंकि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में सामाजिक न्याय का जो है आरक्षण नहीं है, और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में सामाजिक न्याय का आरक्षण है। पसमांदा चूंकि आरक्षण में आता है तो आसानी से वहाँ एडमिशन होता है। मेरे अंकल ने वहाँ से पीएचडी किया था और उनका बहुत बड़े रिसर्च पेपर में छपा था। अगर वो अलीगढ़ गए होते तो मुझे नहीं लगता कि उनका एडमिशन हो पाया होता। और बनारस हिंदू से उन्होंने पीएचडी किया मैथमेटिक्स में, और उनका रिसर्च पेपर एक बहुत बड़े जर्नल में छपा था। जी
जी। कुणाल शांडिल्य, अशराफ बनने के लिए क्या इन्वेडर होना भी एक फैक्टर है? क्या अगर है तो क्या पठान अफगानिस्तान में पसमांदा है?
नहीं, देखो पठान शासक वर्ग है, वहां भी वो पख्तून पठान तालिबान का जो भी वो है, मैं कहता हूँ कि अफगान जो है तालिबान तहरीक वो पठानों की तहरीक है। ईरान जो देश है वो सैयदों सैयद उसको गवर्न करते हैं। अरब जो है बद्दुओं का है, बद्दू ट्राइब जो होते हैं, बेडुइन कहते हैं, वो लोअर माने जाते हैं। इसीलिए देखिए इंडिया का सैयद जो है, जो अरब का शासक वर्ग है उसको उल्टा सीधा बोल देता है, लेकिन ईरान के शासक वर्ग को उल्टा सीधा नहीं बोलता है। सैयद के खिलाफ कैसे बोल सकते हैं, क्योंकि वो बेडुइन है, बद्दू है आले सऊद, तो उनको बोल सकते हैं। तो ये ये पूरा नस्ल और उसका वो है। जी
रुद्र त्रिपाठी जी धन्यवाद आपको। Noob game play, what do you feel Pasmanda Muslim will really vote for BJP? As BJP is shown as Hindutva by opposition and also Muslims vote to defeat BJP. वैसे मैं इसका जवाब दे चुका हूँ, आप चाहें तो दे सकते हैं।
जी देखिए, मैंने बताया कि जब लोक कलाकारी स्कीमों से जुड़ा तो वो छः सात आठ परसेंट जिसकी बात हो रही है, जब वो दिया है, देखिए जब जुड़ेंगे आदमी, जब वार्तालाप होगी, एक दूसरे के करीब आएंगे, तो वोट बहुत बड़ी चीज मैं नहीं समझता हूँ। सबसे बड़ी चीज दिलों का मेल। हमने एक उदाहरण भी दिया था कि एक साहब कह रहे थे कि हम अपनी जिंदगी में घर नहीं बना सकते थे।
मैं तो मानता हूँ सबसे सबसे बड़ी चीज जो है वो अश, अशराफ का पर्दाफाश, वो सबसे बड़ी चीज है।
जी हाँ, बस अशराफवाद जिस दिन बेनकाब हो जाएगा, पसमांदा को भी बात समझ में आ जाएगी, हिंदू भाइयों को भी बात समझ में आएगी यार हमारे साथ खेल कौन रहा है। तो सरकार बनाना, वोट देना, ये बहुत बहुत मैटर नहीं करता। मैटर करता है जो उत्तिष्ठ भारत का कार्यक्रम जो sanjay dixit जी चला रहे हैं, उसका जरूरत पड़ती है कि हम अपने को पहचाने, हम क्या है, हमारा देश क्या है, राष्ट्र क्या है। जब इसका बोध आपको हो जाएगा, शत्रु का बोध हो जाएगा, तो वोट देना और ये करना ये बहुत छोटी चीज मैं समझता हूँ। और अगर आप वोट के बारे में सवाल जानते हैं तो निश्चय जब एक दूसरे के साथ आएंगे तो वोट भी आदान प्रदान हो। जब हम कांग्रेस पार्टी को उस जमाने में पसमांदा ने झोली भर भर के वोट दिया था, जिस समय कांग्रेस पार्टी को ये प्रचारित किया गया था मुस्लिम लीग की तरफ से, सारे अशराफ की तरफ से कि ये हिंदुओं की पार्टी है। मेरे दादा कांग्रेसी होने की वजह से लोग कहते हैं कि हिंदुओं की पार्टी में ये हिंदू धोती पहन के चला करते थे। चित्तू पांडे के नेतृत्व में उन्होंने बलिया में क्रांति में, उसमें आज़ादी की लड़ाई में भी वो लड़े हैं चित्तू पांडे पांडे के नेतृत्व में। तो हिंदू पार्टी जब कही जाती थी उस वक्त पसमांदा ने वोट दिया है, तो भारतीय जनता पार्टी को भी वोट दे सकता है। असल चीज है एक दूसरे का करीब आना और इसके लिए प्रधानमंत्री की पहल को सकारात्मक रूप लेके हमको आगे बढ़ना चाहिए। जी।
नेक्स्ट कुणाल चांडिल सर, सारे हिंदू कम्युनिटी के टाइटल मुस्लिम समाज में एज इट इज मिलते हैं, पर ब्राह्मण टाइटल मुस्लिम समाज में नहीं मिलता। फैज सर ऐसा क्यों?
नहीं आ, मिलता है। कश्मीरी ब्राह्मण भट्ट हैं, किचलू हैं, ये तो टाइटल मिलते हैं ब्राह्मणों के। आज भी कश्मीर के जो कन्वर्टेड वो लोग लगाते हैं, जैसे सैफुद्दीन किचलू हैं और इस तरह की टाइटल मिलती है। त्यागी भी आपको उत्तर प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में मिल जाएगी। लेकिन चूंकि ब्राह्मण का कन्वर्जन मैं समझता हूँ कि बहुत ही कम नॉमिनल हुआ है, ज्यादातर जो सवर्ण वर्ग में जो कन्वर्जन हुआ है वो जो है राजपूत वर्ग से ज्यादा कन्वर्जन, जो मैं समझ पाया।
जी जी। रोहतास चौधरी जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपके सहयोग के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। मनीष जी सर, पसमांदा की बात करने के बजाय घर वापसी की बात करना थी और एक्स मुस्लिम जो है उसको संबल प्रदान करने से बात होगी, वो भी करते हैं हम ना, ऐसा थोड़ी है लेकिन कि एक ही बात करें और दूसरी ना करें, ऐसा भी संभव नहीं है। पाँच करोड़ मुस्लिमों को वजीफे दिए, उसमें से पांच वोट नहीं मिलेंगे तो फैज़ फैजी साहब तो स्वयं माइनॉरिटी मिनिस्ट्री के अबॉलिशन की बात कर रहे हैं, उसका तो स्वागत कर लीजिए। नेक्स्ट राम कपूर, नमस्ते संजय जी एंड डॉक्टर साहब, please why we should believe Pasmanda Muslims, they were the ones who killed Hindus and Sikhs in Lahore and Rawalpindi.
जी देखिए मैं बताऊं, देखिए पसमांदा पे क्यों भरोसा करेंगे। देखिए सबसे जो मजबूत चीज है हिंदू और पसमांदा के बीच में, उनका रूट एक है। ये दो भाइयों की तरह है या दो बड़े भाई छोटे भाई की तरह है। सांप्रदायिकता के माहौल में हम कहते हैं घर में भी कुछ ऐसी बात हो जाती है तो भाई भाई में लड़ाई हो जाती है। इसका मतलब ये नहीं कि ये हम एक दूसरे से बिल्कुल जो है निराश हो जाएं। ये निराश हमारी संस्कृति में नहीं, हम आशान्वित होकर आगे बढ़ें। कालांतर में भी स्थिति खराब थी, आज भी स्थिति खराब है। आज भी देखें बहुत से इस तरह स्टोन फेंकना, इस तरह की बातें हो रही हैं, लेकिन इन सब चीजों से हम और पसमांदा पे फेथ करने की सबसे बड़ी वजह है कि वो इसी देश का है, उसकी सभ्यता संस्कृति। देखिए अगर आपके सामने अशराफ है, पसमांदा है, तो आप खुद डिसाइड कीजिए कि आप किस पे भरोसा करना पसंद करेंगे। वो आदमी जिसका एटीट्यूड है कि आप शासित हैं, या वो व्यक्ति जिसका एटीट्यूड है कि नहीं भाई ये भी तो हमारी तरह है। तो इसमें आपको छांटना होगा कि आप अपने मुसलमान को पसंद करते हैं या विदेशी मुसलमान को पसंद करते
जी, इसी के साथ आज का ये की चर्चा जो है अब समाप्त होती है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।